नमस्कार दोस्तों Plastotech The Word of Plastics में आप सभी के सौगत है इस वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे हमें मशीनों पे क्या सावधानी रखनी चाहिए सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं fix और interlocking guards की बात हो रही यह आपका fix guard है यहाँ पे क्या है आपका fix guard है जो की fix रहता है उसके साथ साथ दोस्तों interlocking guard आप देख सकते हैं जो की आपके tie bar को lock करता है उस guard को interlocking guard कहते हैं यहाँ पे देखिए आपका जो fix plate की तरफ भी रहेगा और rear guard जो आपके rear plate की तरफ रहेगा यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आपको दोस्तों locking nuts को हमेशा ये ध्यान में रखना है कि जब तक ये पूरी तरीके से tight ना हो अच्छे से machine को run मत करिएगा बहुत सारी problems आपको face करनी पड़ सकती है tie bar जो nuts हैं इनको lock होना बहुत जरूरी है उसके साथ साथ electrical और hydraulic safety बहुत जरूरी है electrical safety में आप देख सकते हैं ये सारे sensors हैं आपके यहाँ पे आप देख सकते हैं door sensors हैं आपके उसके साथ साथ जो है rear gate sensor front door sensor इन सारी चीज़ों पर आपको ध्यान रखना और important होता है दोस्तों आपका hydraulic sensor यहाँ पे लगा होगा तो hydraulic जो आपको ध्यान रखना कि किसी चीज़ को bypass मत करिए अपनी machine पे कभी कभी कोई fault आता है हम bypass कर देते उस bypass करने से बहुत सारी problems हो जाती दोस्तों और बहुत सारी चीज़े सीखने के लिए हमारा app डाउनलोड करिएगा description link पे है और हमारे courses से और भी चीज़े सीखते रही है आप और next point पे बात करते हैं दोस्तों तो next point बहुत important है अपना हाथ जो है वो running machine के अंदर मट डालिएगा बहुत सारे accidents बहुत सारी चीज़े देखने को मिलती है इस तरीके से आप जो है लापरवाही मत करिए कि machine चल रही और इसमें हाट डाल लिए ऐसे आप हाट डाल रहे हो तो कई बार क्या होता है कि mold जो है वो बंद हो जाता है यह आप try मत करिए हमने machine बंद रखी है safety purpose के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी machine जो हमारी बंद है तब हम इस तरीके से कर पाते हैं कोई खतरनाक instant करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने अपने हाथ खोए हैं बहुत सारे लोगों ने अपनी जान तक खोई है यहाँ पर तो यह चीज़ आपको ध्यान अटना है safety purpose के हिसाब से बिलकुल भी running machine जब तक आपकी पूरी machine बंद ना हो इस पर अंदर मत घुसिएगा कोई काम मत करिएगा safety के लिहाद से बहुत ज़ादा जरूरी है दोस्तों उसके बाद दोस्तों बात करेंगे इसमें बहुत सारी चीज़े हैं जैसे आपके nozzle guards वगयरा हैं यह सारी चीज़े आप चेक करिए proper लगे हैं कि नहीं अगर जो है nozzle guard के साथ साथ आपका barrel guard जो है heater guard कह लीजे तो यह सारी चीज़े बहुत जरूरी है उसके cover वगयरा लगे हो आप यहाँ पे देख सकते है hydraulic pipe हो गयरा है कुछ sensor लगे है back pressure हो गयरा के तो यहाँ पे हाथ मट डाल यह machine चल लही हो तो आप इन pipe से छेड़ कान मत करिए कि pipe पकड़ के लटक गये हो आप इसको पकड़ के जूल लहे हो बहुत जादा दोस्तों pressure होता है इससे बहुत जादा नुकसान आप उठा सकते हो तो इन सब चीजों से बिलकुल machine चालू अगर है running condition पे है तो इन pipes को छेड़ने की जरूरत नहीं आपको यहाँ पे देखे आप heater guard लगे हैं यह सारी चीजे लगी रहें तभी machine को चलाईए अभी आप देख सकते machine हमारी open condition में है machine manufacturing unit में है मोल्ड चल रहा है आपका तो यहाँ पे दर्वाजा खोल के हाट डालने की जरूरत नहीं है उसके साथ साथ rear unit है यहाँ पे आपको कोई चीज टच करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह सारी चीजे तो वैसे भी lock होती है आप हाट नहीं डाल पाओगे बट अगर sometimes अगर यह से आपको electrical devices बहुत sensitive होते हैं जो की खराब हो सकते हैं तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि चलती हुई machine पे आप इसको खोल के open करके नहीं रखेंगे उसके बाद साथ साथ कोई भी fall to चीज कोई भी extra चीज जो है आप इसके अंदर नहीं रखोगे आपको अगर रखन कर दीजेगा बेल की घंटी दबा दीजेगा डिस्क्रिप्शन लिंक से हमारा एप डाउनलोड करके कोर्स जरूर से जरूर लीजेगा